हेलो फ्रेंड्स नमस्ते, welcome back to my cooking channel. तो शाम का टाइम था और मुझे लगी थी ज़ोरों से भूख, तो खाना था कुछ चटपटा सा। सामने रखी थी ये दीपावली वाली खील, तो सोचा इन्हीं से कुछ बना लूं। तो यहाँ पे मैंने ले ली कुछ सब्जियां, मैंने लिया प्याज, टमाटर, शिमला मिर्च और हरी मिर्ची। तो सबसे पहले ना मैंने यहाँ पे प्याज को छील लिया और सभी सब्जियों को अच्छे से वॉश कर लिया। तो मैं यहाँ पे ना प्याज, टमाटर, शिमला मिर्च डाल रही हूँ। आप अपनी पसंद की कोई भी सब्जी यहाँ पे डाल सकते हो। आप गाजर डाल सकते हो, बीन्स डाल सकते हो, मटर डाल सकते हो, जो आपको अच्छा लगता है वो यहाँ पे आप डाल सकते हो। तो पैन को रख दिया है मैंने गैस पे गर्म होने के लिए और उसमें डाल दिया है तड़का। जब तक हमारा तड़का अच्छे से गर्म होगा मैं अपनी सब्जियों को चॉप कर लूँगी। तो मैंने ऐसे नॉर्मल ही इसको बारीक बारीक काटा है, आप चाहें तो इसको ना थोड़ा लंबा लंबा सा भी काट सकते हो। तो मिर्च को तो मैंने आधा ही डाला है क्योंकि मैं ना थोड़ी सी क्वांटिटी में बना रही हूँ। तड़का हो गया है गरम और यहाँ पे मैंने ले ली है राई। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ राई, आप चाहें तो राई डाल सकते हो, सरसों डाल सकते हो या आप सिंपल जीरे का तड़का भी लगा सकते हो। राई तड़कने के बाद ऐड कर दिया उसमें फ्रेश कड़ी पत्ता। ऐड कर दूंगी अपने काटे हुए प्याज। प्याज को एक से डेढ़ मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। और मैंने ले लिया यहाँ पे एक बॉईल किया हुआ आलू, इसको छील लेंगे। और यदि आपके पास बॉईल किया हुआ आलू नहीं है तो आप यहाँ पे कच्चा आलू भी डाल सकते हो, लेकिन आलू को ना आपने बारीक बारीक काट के डालना है ताकि वो जल्दी से पक जाए। तो आलू को भी मैंने काट लिया है और हमारे प्याज भी अच्छे से गोल्डन कलर के हो गए हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे हमारी हरी मिर्ची और शिमला मिर्च। इनको भी दो से डेढ़ मिनट के लिए हम अच्छे से भून लेंगे। साथ में ही डाल देंगे प्याज, वो आलू। टमाटर थोड़ा सा बाद में डालेंगे क्योंकि टमाटर में ना जूस है वो रिलीज करेगा तो एकदम से ना सब गिला गिला सा हो जाएगा, इसलिए टमाटर हम बाद में ऐड करेंगे। तो एक से डेढ़ मिनट के लिए मैं इसे फ्राई कर लूँगी। एक चम्मच यहाँ पे मैंने डाल दिया है देसी घी, इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा हो जाएगा। डाल देंगे इसमें हल्दी। हल्दी को अच्छे से पकने देंगे। और ये लीजिए हमारी सभी सब्जियां लगभग पक गई है। ऐड कर देंगे इसमें टमाटर और टमाटर को भी एक मिनट के लिए इसमें सिकने देंगे।
अब हम इसमें ऐड कर देंगे स्वादानुसार रेड चिल्ली पाउडर, धनिया पाउडर। तो यहाँ पे धनिया डालना ऑप्शनल है फ्रेंड्स, आप चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं तो आप इसको सिंपल नमक, हल्दी और मिर्ची से भी बना सकते हो। नमक मैंने अभी नहीं डाला है, नमक हम लास्ट में डालेंगे। अब मैंने इसमें ऐड कर दिया है खील और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। और ये लीजिए कितनी ये यमी दिख रही है और उतनी ही यमी ये खाने में बनती है। तो ये लगभग बन चुकी है। स्वाद अनुसार मैंने ऐड कर दिया है नमक और अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसको एक से डेढ़ मिनट के लिए मीडियम आंच पे हम इसको पकने देंगे ताकि सब हमारी खील और सब कुछ अच्छे से मसालों के अंदर अच्छे से पक जाए। तीन से चार चम्मच के लगभग हमने इसमें पानी डाल दिया था और अब हम इसको ढक के रख देंगे। तो हमारा ये टेस्टी स्नैक्स बनके हो गया है रेडी और मैंने इसको चेक कर लिया है। और अब हम गैस को कर देंगे बंद और इसमें डालेंगे खटाई ताकि ये खट्टा और चटपटा सा लगे। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है नींबू और अपनी टेस्ट के अनुसार आप इसमें नींबू का रस ऐड कर सकते हो। आप पूरा नींबू भी ऐड कर सकते हो, लेकिन मैंने ना यहाँ पे आधा नींबू ही ऐड किया था। नींबू के मैंने बीज निकाल दिए थे क्योंकि यदि इसमें नींबू के बीज डल जाएंगे तो बहुत ही इसका टेस्ट बहुत ही कड़वा हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा इसका टेस्ट। और इधर बिटिया भी आ गई है देखने कि मम्मा क्या बना रही हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और चैनल को करना सब्सक्राइब। तो नींबू के रस को भी अच्छे से मिक्स कर दिया। अब हम इसमें डाल देंगे, इसको डाल देंगे प्लेट में। और आप ना इसको ऊपर से आप इसमें भुजिया डाल सकते हो, पीनट डाल सकते हो, अच्छे से ऊपर से कच्चे प्याज टमाटर डाल के भी आप इसको खा सकते हो और ये बहुत ही लाजवाब लगता है। तो इधर बिटिया चेक कर रही है कि अच्छा बना है या नहीं बना, लेकिन वो गर्म इतना था कि वो खा ही नहीं पाई। तो हमारा इवनिंग टाइम स्नैक्स बनके हो गया है रेडी। तो मैं तो चली फ्रेंड्स खाने। तो ओके बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। और बिटिया को खाने की बड़ी जल्दी हो रही है, वो लेके चली गई। Bye friends.